नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका उत्तराखंड के खास बुलेटिन में। रुक करेंगे उत्तराखंड की तमाम खबरों की तरफ। प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने 10 लाख सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा है और प्रत्येक बूथ में कम से कम 50 सदस्य बनाए जाएँगे और इसके लिए गुरुवार से कांग्रेस पार्टी प्रदेश भर में सदस्यता अभियान शुरू करने जा रही। और राज्य कांग्रेस महामंत्री संगठन मथुरा दत्त जोशी ने बताया कि प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने कांग्रेस सदस्यता अभियान के लिए पूर्व में ही सदस्यता अभियान समिति का गठन किया था और 16 सितंबर को प्रदेश कांग्रेस कमेटी सभागार में जिला और महानगर अध्यक्षों की बैठक के माध्यम से विधिवत रूप से पार्टी के सदस्यता अभियान की शुरुआत की जाएगी और विधानसभा चुनाव को देखते हुए पार्टी सदस्यता अभियान को गति दी जाएगी और सभी जिला और शहर अध्यक्षों को निर्धारित लक्ष्य दिया जाएगा। और वहीं उनतीस उन्नीस सितंबर को यात्रा के दूसरे दिन रुड़की से प्रारंभ होकर यात्रा 10 बजे मेवड़ इमलीखेड़ा और होते हुए 12 बजे चुड़ियाला रोड भगवानपुर पहुंचेगी और यहां पर जनसभा का आयोजन भी किया जाएगा। और वहीं 2 बजे जवरेड़ा में जनसभा को शाम 5 बजे और मंगलौर में जनसभा के साथ दूसरे दिन की यात्रा का समापन होगा। और वहीं 20 सितंबर को सुबह 11 बजे ढंडेरा के गौतम पार्क में जनसभा के साथ यात्रा प्रारंभ होकर साढ़े बारह बजे लंडोड़ा और डेढ़ बजे लक्सर में जनसभा होगी। और वहीं 3 बजे सुल्तानपुर, 4 बजे फेरपुर और में जनसभा के बाद शाम 6 बजे कनखल में जनसभा के साथ दूसरे चरण की यात्रा का समापन होगा। और उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी की ओर से शुरू की गई परिवर्तन यात्रा के पहले चरण में जनता में उत्साह देखने को मिला और इसका पार्टी को आगामी विधानसभा चुनाव में निश्चित रूप से फायदा मिलेगा। और वहीं ओम्स बैंड के चेयरमैन सुभाष कुमार ने प्रेस वार्ता करते हुए बिजली आपूर्ति को लेकर बात की और उन्होंने कहा कि कोर्ट में ठीक से अगर पैरवी हो तो राज्य में जो भी संस्थान है उनकी रॉयल्टी राज्य को मिलेगी। दरअसल उत्तराखंड में इस वक्त बिजली की आपूर्ति पूरी करने के लिए बाहर से बिजली खरीदनी पड़ती है, जबकि कोर्ट में ठीक से पैरवी हो तो 1200 मेगावाट बिजली राज्य में मुफ्त में मिल सकती है। और वहीं ओम मैन के चेयरमैन सुभाष कुमार ने बताया कि कोर्ट में ठीक से पैरवी होने पर राज्य में जो भी संस्था है उनकी रॉयल्टी राज्य को मिलेगी। और उत्तराखंड राज्य 9 नवंबर 2000 को यूपी से अलग हुआ और टीएचडीसी का मुख्यालय ऋषिकेश में।
जिससे टीएचडीसी की उत्पादन बिजली से 25 प्रतिशत रॉयल्टी राज्य को मिलनी चाहिए। हालाँकि अभी रॉयल्टी यूपी को मिल रही है और ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। और वहीं आपको बता दें कि टीएचडीसी लिमिटेड राज्य और देश में स्थित अपने पावर हाउस से करीब तैंतालीस सौ मेगावाट बिजली उत्पादन करता है, जिसका 25 प्रतिशत राज्य को मिलना चाहिए। और वहीं आज उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का जन्मदिन है और इस मौके पर राजनीतिक जगत के तमाम दिग्गज उनको जन्मदिन की बधाई दे रहे हैं। और पीएम मोदी, यूपी के डिप्टी सीएम केशव, लोकसभा स्पीकर समेत कई नेताओं ने धामी को जन्मदिन की बधाई दी और धामी ने अपने जन्मदिन की शुरुआत पूजा अर्चना के साथ की और सीएम ने दृष्टिबाधित बच्चों के साथ अपना जन्म दिवस मनाया। और वहीं आपको बता दें कि सीएम ने बच्चों के साथ केक काटकर जन्मदिन मनाया है और इतना ही नहीं, सीएम धामी ने इस मौके पर वृक्षारोपण भी किया और दृष्टिबाधित बच्चों को मिठाई भी बांटी है। और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि वो आज बच्चों के बीच आकर अभिभूत हैं और सीएम ने कहा कि संकल्प शक्ति और इच्छा शक्ति दो ऐसी शक्तियां हैं, इनमें से हम सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। जिन लोगों ने भी इतिहास बनाया है वो साधारण परिस्थितियों में अपनी इच्छा और संकल्प शक्ति से बुलंदियों तक पहुंचे हैं।